नमस्कार किसान साथियों, आज आपके, आपको जैविक खेती का एक नया अध्याय, एक नया माध्यम जो कि सबसे हाई टेक्निक है। अक्सर आप सभी को बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है, पर आज हम जिनके पास हैं उनकी सारी समस्याओं का जैविक में समाधान एक ही इन्होंने निकाला। कुछ समय पहले इन्होंने कुछ जगह कंफर्म करके कहीं से सोशल मीडिया के मार्फत इन्होंने कुछ चीज़ें देखी जिनका उपयोग आज हम देखने आए हैं। वो आप इस वीडियो के स्क्रीन के ऊपर, जो मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, बायोडाइजेस्टर सिस्टम, ये कैसे काम करता है, इनके फार्म पर इन्होंने कब लगाया और आप इसका उपयोग कैसे करते हैं, फसलों में इनका क्या परिणाम है, जानते हैं इन्हीं की जुबानी से, ताकि आपको ये पूरा सिस्टम समझ में आ जाए। क्योंकि आज की जैविक खेती का सबसे न्यू टेक्निक जो है वो ये है जो आप इस स्क्रीन के ऊपर आप देख रहे हैं। तो मिलिए आप यहाँ के फार्मर से। जी नमस्कार, अपना इंट्रोडक्शन दीजिए श्रीमान जी।
नमस्कार। जी, हमारा नाम दुर्गाराम पटेल, कलऊ सेतरावा, जिला जोधपुर से हमारे अनार के बगीचे हैं जो आप देख रहे हैं। और हमारे जो ये अन एरोबेटिक जो सिस्टम बना रखा है, ये हमने चार पाँच महीने पहले हमने लगाया है। ये पूरा पूरी तरह से सूर्य की किरणों के जो प्लास्टिक ट्यूब है इसको ऑब्जर्व करके अंदर सारा जितना भी मटेरियल डालते हैं उसका जो है वो फर्मेंटेशन हो जाता है और 45 दिन के बाद में ये अपना काम चालू कर लेता है। 45 दिन तक ये अपने नियमित रूप से अपना अंदर किण्वन क्रिया के रूप में कार्य करता रहता है।
आपका कहना है कि आपने इसको पाँच महीने पहले लगाया है, तो इसकी क्षमता कितनी है, ये कितने हजार लीटर का है आपके पास?
ये चार हज़ार लीटर का है।
ये कितने में आया, कहाँ से खरीदा?
ये हमने गुजरात से ख़रीदा है और पुरुषोत्तम भाई से ख़रीदा था हमने गुजरात से, जो कि ये खुद मैन्युफैक्चरर है और ख़ुद बनाते हैं। पूरे भारत में ये इनको बेचते हैं।
जी, जिनको नरेंद्र भाई मोदी जी ने सम्मानित किया, वही है ना?
सम्मानित किया है, वही है।
तो किसान साथियों देखिए, जैविक खेती में आज दुर्गा राम जी ने एक बहुत बड़ा नया अध्याय जोड़ा है। आप जितने भी किसान भाई कहते हैं कि एरोबिक, एनारोबिक या फिर बायोडाइजेस्टर क्या है, अगर आपको जीवामृत छानने में, पांच पत्ती काढ़ा छानने में परेशानी हो रही है, तो दुर्गाराम जी का पिछले पाँच साल पाँच महीने का जो अनुभव रहा है, आप ये कह रहे हैं कि सारे के सारे, जैसे कि आप इनके पास बैरल कुछ पड़े देख रहे हैं, ये जोधपुर से वहाँ से होटलों का निकला हुआ वेस्ट,
सब्जी का सब्ज़ी दुकान का।
सब्जियों की दुकान का वेस्ट या फिर कोई भी फ्रूट वेजिटेबल का वेस्ट जो भी निकलता है, उनको इन्होंने किण्वन करके कैनों में भर के यहाँ लाए हैं।
और गोमूत्र और गोबर तक जोधपुर से लाए हैं।
गोमूत्र गोबर भी आप जोधपुर से लाए हैं और यहाँ ये एक पत्थर की स्टैंड बनाई है और यहाँ इन्होंने ये बायोडाइजेस्टर सिस्टम लगा रखा है।
पिकअप में डाल करके लाते
तो थोड़ा आप इसके बारे में विस्तार से बताइए दुर्गाराम जी, आप इसके अंदर क्या क्या डालते हैं?
इसके अंदर हम सबसे पहले ये जो सारी चीज़ नीम की पत्ती, इसके अंदर आप देखिए नीम की पत्ती,
छोटे छोटे टुकड़े करके आपने नीम की पत्ती और कुछ आग के पत्ते, तुम्बा के
पत्तियाँ, पत्ते, तुम्बा के, धतूरे के, खीपड़ा के, सब इसमें डाल दिए।
सब इसमें डाला है, सब इसमें डाला है।
ये डालने के बाद में इसी ये जैसे जैसे हम इसमें डालते जाते हैं, ये पूरा का पूरा इसमें चला जाता है।
अच्छा, ये पाइप के माध्यम से ये कितने इंच का है?
ये पाइप से, ये अभी इतना तीन इंच का तो डेढ़ इंच का है।
अच्छा, डेढ़ का है।
हाँ ये पूरा बॉल सिस्टम है।
चार चार का पाइप है और ये बॉल वॉल इसके ऊपर लगा हुआ है।
हाँ बॉल है। जैसे ही हम इसको खोलेंगे, ये ये यहाँ से आप देखिए जा रहा है।
जी
आप देखिए, ये खाली हो रहा है।
जी। जैसे ही इन्होंने दुर्गाराम जी ने वाल खोला तो ये सारा सारा मटेरियल, ये पत्ते भी इसके अंदर जा रहे हैं।
ये ये सब मटेरियल है, वो अंदर चला गया। सब सब चले ये गए, ये पत्ते अंदर चले गए, ये सब जा रहे हैं।
तो किसान भाइयों के लिए संशय भरा है कि आप इसके अंदर गोबर डाल रहे हैं, फल के अवशेष डाल रहे हैं, जोधपुर से भी काफी सामान लेके आए हैं,
डेढ़ सौ किलोमीटर दूर से लाते हैं हम लोग, पिकअप में डाल के।
डेढ़ सौ किलोमीटर दूर से लाते हैं। तो दुर्गाराम जी मेरे को ये बताइए, आप इसको छानते कैसे हैं?
इसको छानते कैसे? ये सबसे बड़ी समस्या है।
जी, इसीलिए मैंने ऐसा सवाल किया है ताकि किसानों को ये जानकारी हो जाए।
जी। ये किसानों को कुछ भी नहीं करना होता है। किसानों को सिर्फ़ एक ये ट्यूब खरीदनी होती है, जो आपके कुरियर के माध्यम से घर पे आएगा, जहाँ पे आपके जो फ्लिपकार्ट है, अमेज़न के जो प्रोडक्ट आते हैं, वहाँ का एड्रेस देंगे तो वो कंपनी वाला आपके डायरेक्ट घर पे भेज देगा।
जी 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 जी।
ये पूरा आएगा, पोर्टेबल आएगा, जो आपके पैकिंग किया हुआ आएगा, ये ये मटेरियल आपके घर पे आएगा। ये दोनों ला करके आपको अगर लगा सकते हैं तो अच्छी बात है, क्योंकि पूरा यूट्यूब पे है। अगर कोई समस्या आएगी तो हम आपको बताएँगे। छाने की जो समस्या है, छाने की समस्या जैसे आपने देखा ये नीम के पत्ते हैं, ये आके आके डंटल है, ये क्या, ये सब अंदर इसके अंदर चले जाएँगे, ये वाले सब इसके अंदर चले गए, ये ये सड़ करके ज़ीरो हो जाएगा और इसका पानी हो जाएगा, लिक्विड।
अच्छा, ये मतलब बिना सूरज की किरणें सीधी लगे, अंदर एरोबिक एनारोबिक जो सिस्टम होता है उसके माध्यम से ये पहली बार आपका कहना है कि 45 दिन तक इसको खोलना नहीं है।
हाँ। सिस्टम है। हाँ। हाँ।
अगर गैस बने तो ये ऊपर पाइप लगी है, इसके माध्यम से आप गैस को बाहर निकाल सकते हैं।
हाँ। बाहर निकल गए।
ऐसा भी हमने सुना है, देखा है कि इस निकलने वाली गैस को
हम्म। वो हमारे वो टायर के अंदर भरी है, उसके से हम चाय और भोजन बना सकते हैं, खाना बना सकते हैं अपने गैस में लगा कर नलकी के।
तो किसान साथियों देखिए, है ना सोने में सुहागा।
इसका खर्चा आपको कितना आया दुर्गाराम जी?
बीस हज़ार रुपये का खर्चा है, मात्र बीस।
बीस हजार रुपये जब आपने पहले पाँच महीने खरीदा था।
हाँ मात्र बीस।
हाँ, इसकी रेट कम ज़्यादा हो सकती है, कोरियर का खर्च अतिरिक्त हो सकता है, पर किसान साथियों देखिए, ये चीज़ वास्तव में आज मैं जो देख रहा हूँ, आज मेरे साथ प्रगतिशील उन्नतिशील बड़े फार्म के मालिक भी साथ में हैं। आप दुर्गाराम जी कुछ और दिखा रहे हैं, अब देखिएगा आप दुर्गाराम जी इसमें डाल रहे हैं।
ये उसके अंदर ये आप इसके अंदर जो है
देखिए इसके अंदर जैसे कि सड़रस की महक आती हो वैसे महक आती है। इसमें नींबू भी पिसा, सेब, संतरा, जितने भी वेजिटेबल है, जितने भी फ्रूट है सड़े गले, उनका इन्होंने जूस बनाया और इसके अंदर डाल रहे हैं।
केला
अब ये डालकर ये पहली बार इन्होंने 45 दिन तक इसको सड़ाने के लिए रख लिया। सारे सारे उत्पाद जो भी इन्होंने डाले, जैसा कि इन्होंने आग की जाड़ी डाली भी अंदर दिखाई, वो भी इसके अंदर जाकर लिक्विड यानी कि फर्मेंट होकर पूरा ठोस material, hard material liquid form में, सॉलिड फॉर्म में आ जाता है। तो किसान भाइयों, आप कुछ भी उत्पाद अगर इसमें डालते हैं तो उसका सारा का सारा लिक्विड इसमें बनता जाता है।
आका है, ये आका है अर्क।
ये आपने जो दिखा रहे हैं आप, ये आंकड़े का अर्क है।
हाँ ये गोमूत्र है, ये पूरा गोमूत्र है, ये भी हम इसमें डालेंगे।
जी। अच्छा,
और गोबर और गोमूत्र दोनों मिक्स करके लाई डाले इसमें डालेंगे।
अगर किसान भाई अगर कोई वेस्ट डिकम्पोजर से खेती कर रहा है और बार-बार उनको बैरलों में ये माइक्रो न्यूट्रिएंट बनाना होता है, पांच पत्ती काढ़ा बनाना होता है, तो वो सब अलग-अलग ना बनाकर एक बार, एक बार थोड़ी सी मात्रा में अलग-अलग बैरलों में उसको मात्रा लेकर अगर इस टंकी के माध्यम से अगर बनाए तो ये 45 दिन में तैयार हो जाता है।
एक एक भर करके हाँ।
और अब आप ये कह रहे हैं कि 45 दिन के बाद जब ये तैयार हो जाता है तो पीछे जितना डालते हैं उतना आगे से निकाल सकते हैं।
आगे से निकाल सकते हैं। जैसे अब आपने देखा ये हमने जरीके में से डाला, ये पूरा डाला इसके अंदर और ये हिला दिया और हिलाने के बाद में फिर ये हम इसको को खोलेंगे।
जी। जी। जी।
ये देखिए अब ये चला गया।
जी।
अब देखिए ये सारा मटेरियल था सब्जी का वेस्टेज, होटलों का वेस्टेज, जितना भी गोबर का गैस जो भी था वो सब इसके अंदर वेस्टेज चला गया।
ये अब अंदर जा रहा है। जी। जी। एक सवाल दुर्गाराम जी मैं आपसे करना चाहूँगा।
जी सर।
देखिए, अगर इसके अंदर रेत भी चली जाए तो रेत तो सॉलिड फॉर्म में आएगी नहीं, पत्थर सॉलिड फॉर्म में आएगा नहीं।
हाँ। रेत
जैसे कि आपने ये बायोडाइ बायोडाइजेस्टर सिस्टम के अंदर ये आक, नीम, धतूरा ये डाला, ये अंदर काम कर रहा है। मतलब पहले तो इसकी गैस बनती है, गैस बन के बनने के बाद इसके अंदर आपका कहना है कि हीट होती है।
हीट होती है।
इसका हीट का माप कितना आपने कभी चेक किया?
पचास डिग्री टेम्परेचर साठ डिग्री तक हो बहुत अच्छा रहता है। जितनी हीट होगी उतना ही जल्दी किण्वन क्रिया होगी।
हाँ। इसके साथ एक सवाल और है, आपने देखिए अभी हम जहाँ खड़े हैं सूरज मध्यान्ह से चला गया है तो इसके ऊपर छाया आ रही है।
जी सर।
क्या इसको छाया में बनाना ही चाहिए या धूप में?
नहीं, इसको जितनी धूप जितनी धूप हो उतनी आपके लिए फ़ायदेमंद है।
अच्छा इसको धूप चाहिए।
धूप चाहिए।
तो साथियों हाँ।
प्योर धूप चाहिए इसको। इसको छांव की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हमारे पास उस समय गर्मी के समय लगा तब हमारी धूप ही आती है दो घंटे के।
सही बात है, किसी भी चीज़ को जल्दी सड़ाने के लिए धूप दी जाती है तो ये धूप का सिस्टम है।
जी।
आप इस प्रकार का पत्थर का स्टैंड बनाएँ, आप इससे छोटा भी ले सकते हैं अगर आपके पास छोटी बागवानी है। देखिए, सारे उत्पादों को छानने का झंझट खत्म, जीवामृत को छानने का झंझट खत्म।
झंझट अब आप
ये केवल एक बार ये प्लास्टिक का टैंक, और ये भी आपका कहना है कि ये पोर्टेबल है। नए किसान साथी पोर्टेबल शब्द समझते नहीं है, मतलब एक जगह अगर आपको चाहिए लगा सकते हैं, अगर वो जगह आपके कहीं और काम के लिए न्यूट्रलाइज लेनी है तो इसको हटाकर दूसरी जगह आप इसको ले सकते हैं। अब मैं इसके ऊपर खड़ा हूँ, ये आराम से, ये कभी खराब नहीं होने वाला। दुर्गाराम जी का अनुभव है कि ये आठ साल नौ साल तक काम नहीं करता है। और अब इसके अंदर पीछे से जो इन्होंने डाला, अब ये यहाँ से वाल खोल रहे हैं, आप देखिएगा, इसको छानने की भी आवश्यकता नहीं, और इसका जो है अंदर लिक्विड वो बाहर आएगा।
छानने की ज़रूरत नहीं है।
ये देखिए,
ये देखिए नीचे ले लो।
हाँ नीचे ले लो। वाह,
ये देखिए आप कम थोड़ा कम कर दो आप। कम एक ये देखिए
बहुत गजब का सिस्टम है, बहुत गजब का सिस्टम है।
आप इसमें से एक भी आपको कहीं नज़र नहीं आएगा इसमें डस्ट आपको छानने की ज़रूरत नहीं है, जैसे कि फ़िल्टर हो रखा है बिस्लेरी पानी की तरह है। और इसकी महक आएगी, आप देखो भीगी भीगी महक आती है साहब।
तो किसान,
आप देखिए इसकी सबसे अच्छी चीज़, इसको आप पी सकते हो, आप स्प्रे कर सकते हो, आपको फंगीसाइड की ज़रूरत नहीं रहेगी। ठीक है साहब, ये सब चीज़ें एकदम प्योर है साहब। ये
तो मित्रों देखिए, आपको सारी चीज जमीन में देने के लिए एक ही सिस्टम के माध्यम से, एक ही उत्पाद के माध्यम से।
डायरेक्ट खेत में, अब ये डायरेक्ट जड़ों में जाएगा, पौधों की जड़ों में। बंद कर दो,
अब इसके अंदर इन्होंने पाँच पत्ती काढ़ा डाला, आंकड़ा डाला, धतूरा डाला, माइक्रो न्यूटन बना के डाले, और गोबर डाला, गोमूत्र डाला, फलों का वेस्ट डाला। ये सारा का सारा इसके अंदर पूरा का पूरा फर्मेंट होकर आगे जाकर ये लिक्विड फॉर्म में आ गया।
ये पौधे
और इनका उपयोग आप कर रहे हैं दुर्गाराम जी अनार में। अनार के ऊपर मैं देख रहा हूँ, मेरा भी काफ़ी अच्छा अनुभव रहा है। ऐसा बगीचा ऑर्गेनिक में कभी नहीं हो सकता। दूसरे अगर आप कितना भी उपयोग कर लो, ये आप कह रहे हैं कि ये सब सिस्टम हुआ है इस बायोडाइजेस्टर की ही देन मान रहे हैं, क्योंकि सारे सारे फ़सल अवशेष, घास फूस पत्ती इसके अंदर अगर सड़ती जा रही है और इसका लिक्विड आ रहा है तो किसानों को चाहिए ही लिक्विड ना। तो आप भी इस तरह बायोडाइजेस्टर लगाएँ। अधिक जानकारी के लिए आप सीधा दुर्गाराम जी से संपर्क करें। मैं चाहूँगा कि आप अपना कांटेक्ट नंबर दें ताकि कुछ आपसे किसान भाई नई जानकारी लें।
मैं चाहूँगा कि मेरे व्हाट्सएप नंबर पे आपको मैसेज कर दीजिएगा तो मैं आपको जब समय मिलेगा तब आपको ज़्यादा से ज़्यादा जान के दे पाऊँगा। पिचहत्तर अड़सठ बासठ पचपन ज़ीरो ज़ीरो इस नंबर पे आप मुझे व्हाट्सएप कीजिएगा, जहाँ संभव हो सकता है मैं आपको उसका जवाब दूँगा।
अब एक बात और जानते हैं, आपने कहा कि आप यहाँ से गैस स्टोरेज करते हैं, आपने यहाँ से गैस स्टोरेज करी है तो वो क्या सिस्टम है?
जी मैं आपको बता देता हूँ। वो इसके अंदर हम ये भरी हुई है।
चलते हैं वहाँ। तो साथियों, जो आप इस एरोबिक एनारोबिक बायोडाइजेस्टर सिस्टम से जो गैस प्राप्त करते हैं उसको आप व्यर्थ न जाने देकर आप जो एलपीजी गैस बाजार से महँगी खरीदते हैं जो कि स्वास्थ्यवर्धक नहीं है, पर इस सारे उत्पादों के सड़ने से जो गैस बनती है, पहले तो उसकी आँच भी चूल्हे में ज़्यादा होती है और उसके ऊपर बना खाना भी स्वादिष्ट होता है। इस ट्यूब के अंदर आप इस गैस को स्टोरेज करते हैं। आप कहते हैं कि इस बायोडाइजेस्टर से चार जनों का चाय पानी का खर्चा उसके ऊपर आसानी से निकल जाता है। इसके साथ ही इनके पास एक फिल्टर सिस्टम और लगा हुआ है जीवामृत छानने का, जो कि अक्सर महाराष्ट्र में अनार बगीचों में होता है।
और है
ये आप देखिए।
ये इसके अंदर आ, ये बैक्टीरिया होता है जो हमारे कोई भी रासायनिक खेती करते हैं उसके अंदर एनपीके डालते हैं खाद। वो क्या होता है ज़मीन में फिक्सेशन हो जाती है। ये क्या करता है कि एनपीके देने के बाद तेरह चालीस तेरह ज़ीरो ज़ीरो बावन चौंतीस चाहे उन्नीस उन्नीस दे, जो ड्रिप पे दी है वो डीएपी आपने दे दिया, जो वो उसमें कुछ हिस्सा ज़मीन में पड़ा रहता है। तो इसके अंदर क्या होता है, सारे बैक्टीरिया जीवित होते हैं, उसमें बैक्टीरिया नहीं होते, उसमें वो डायरेक्ट हम मारवाड़ी बोलते हैं ग्लूकोज होता है एन एरोबेटिक के अंदर, वो डायरेक्ट जड़ों में जाएगा, पौधा डायरेक्ट तीसरे दिन पौधा ऊपर चला जाएगा। खेत में आप गोबर डालते हैं तो वो गोबर है वो चार छः महीने बाद में पानी जब आता है, सड़ती है, तब जाके उस पौधे को मिलता है। तो ये क्या करता है, इंस्टेंट है, वो आएगा तीन दिन में, ये आएगा सात दिन में इसका रिजल्ट। इसके अंदर हमने गोबर डाला, आप देखिए हिला रहे हैं हम लोग, गुड़ डाला, गोमूत्र डाला, आग के पौधे डाले, बेसन डाला और सरसों की खली डाली। ये डालने के बाद में चार दिन में ये एक बार हम डालते हैं, चार दिन में ये तैयार हो जाता है। चार दिन के बाद में ये सत्रह सौ लीटर का ड्रम है, ये पूरा खेत में चला जाता है। फिर हम पानी डालते हैं डायरेक्ट ट्यूबवेल से, वो कचरा वापस इसमें आ जाता है। फिर तीन दिन के बाद में ये वापस खेत में पानी वही यही वापस तीन दिन में चला जाता है। उसके बाद में फिर वापस भरते हैं, फिर तीन दिन के बाद में सत्रह सौ लीटर चला जाता है। यानी कि एक ही बार में सत्रह या इक्यावन इक्यावन सौ लीटर हमारे अनार के पौधों में चला जाता है। और ये ग्लूकोज जो एरोबेटिक कहते हैं, इन दोनों का कॉम्बिनेशन बना करके हम जैविक खेती की तरफ़ जा रहे हैं। और इसको आपको छाने की ज़रूरत नहीं है।
अगर आप
अब आप देखिए, इसमें से हम बताते हैं आपको, इसको ये 200 लीटर के ढोल होते हैं ना ये, इनको अब छाने की ज़रूरत नहीं है। अब देखिए, जैसे उसका ग्लूकोज आया बात, इसका भी आएगा, देखिए आप। आप देखिए, ये आ गया आपका। इसके अंदर भी आप देखिए, आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। ये देखिए आप, प्योर। आप देखिए आप, प्योर ग्लूकोज है। आप इसको छाने की ज़रूरत नहीं है। जो किसान सबसे ज़्यादा परेशान इससे होते हैं कि इसको छाने कैसे, ये डायरेक्ट छान गया। और इसको हम डायरेक्ट पौधों में दे देंगे। आप चलो आपके साथ।
पौधा भी बताओ थोड़ा आप।
तो साहब, अब हम आप अनार के बगीचे
और अब मैं दुर्गाराम जी के फार्म पर इस एरोबिक एनारोबिक बायोडाइजेस्टर सिस्टम और जीवामृत फिल्टर का विधिवत आकलन करने के बाद इनके फार्म पर लगे कुछ बागवानी जैसे अनार अभी फल मैच्योर अवस्था में चल रहा है, कुछ छोटे हैं लेकिन इसके ऊपर फलों की संख्या बहुत बढ़िया है, ज़्यादा है। पत्तों में कोई भी तरह की डिफिशियंसी महसूस नहीं हो रही है और न ही इसके ऊपर ऐसा कोई प्रतीत हो रहा है कि इसमें सनबर्न की शिकायत है या कुछ और है। आप देखिए, सराबोर हुए पौधे चारों ओर आप देखेंगे फलों से ही फलों से भरपूर है। साहब, ये कितने साल पुराने पौधे हैं?
ये चार साल के पौधे हैं, मात्र मात्र चार साल के।
चार साल के पौधे हैं। अब तक आपने दो बार हार्वेस्टिंग ले ली है।
दो बार हार्वेस्टिंग ले ली।
पहली हार्वेस्टिंग तीन साल बाद ली।
तीसरी साल ले ली थी हमने ये हार्वेस्टिंग।
अच्छा, तीसरी साल ले ली।
हाँ। आप देख रहे हैं ये सब ऑर्गेनिक रूप में है। ये
आप साथियों देखिए, इसकी फिनिशिंग देखिए। अक्सर आपको परेशानी होती है कि फल में फिनिशिंग कैसे लाए, लेकिन दुर्गाराम जी ने बहुत ही मेहनत करके, वैसे आप पेशे से अध्यापक हैं, प्रिंसिपल है, स्कूल के साथ साथ आप बगीचे पर भी हर संडे को टाइम देते हैं ताकि यहाँ से भी इनका कुछ हो सके। देखिएगा आप, बगीचा आप देख सकते हैं, देखने लायक है।
हर
देखिए, तकरीबन इस बार दुर्गाराम जी ये बायोडाइजेस्टर के साथ आप काम करके इस बार कितना एक पौधे से उत्पादन ले सकेंगे अनुमानित?
अनुमानित हमको ये लगता है कि इस बार कम से कम एक पौधे से पच्चीस से तीस और पैंतीस किलो के बीच में पैंतीस किलो तक की
अच्छी गुणवत्ता आती है, फल की चमक अच्छी है, साइज़ अच्छी है, कलर अच्छा है, तो भाव भी बढ़िया मिलते हैं।
आती है। भाव भी हमारे डायरेक्ट पहले से आते हैं बायर, वो पहले से बगीचा दे के चले गए।
वाजिब सी बात है। अच्छा। अच्छा।
हमारा जो लिमिटेड कंपनी वाला है वो बगीचा आए अभी दस दिन पहले आए थे और ओके करके चले गए। भाव है जो बाज़ार भाव चलता है उससे दो रुपये पाँच रुपये हमको ज़्यादा देते हैं।
बिल्कुल, क्योंकि पौधे ही कुछ इस प्रकार से हैं और आप इनकी बागवानी देखिए, शायद ही कहीं आप अगर ऑर्गेनिक कर रहे हैं तो आप भी चूक रहे हैं। जैसे दुर्गा राम जी के फार्म पर इन्होंने बायोडाइजेस्टर लगा रखा है और बायोडाइजेस्टर से इनको बहुत बढ़िया लाभ हुआ। ये आप देखें इनके ऊपर फल
ठीक ठीक मतलब ठीक एकदम क्या कहना चाहिए सघन फ्रूटिंग है।
हाँ वो सब छुपी हुई है।
सघन सघन फ्रूटिंग बताओ सर जी
देखो,
अब ये इधर आओ सही ले लो आप।
हाँ
ये देखो,
अब ये सब टूट रहे हैं इसको बम्बू लाए हुए हैं और इन बम्बू के माध्यम से ये अंदर से छुपे हुए सब अंदर
सघन फ्रूटिंग है मतलब।
हाँ
ये सब अंदर।
इनके वज़न से पौधे यूँ नीचे आ गए हैं।
पौधे झुक हाँ ये टूट गए टूट रहे हैं सब ये सब।
पौधे झुके हुए हैं। कितने पौधे हैं?
ये चार हज़ार प्लांट्स है
चार हजार प्लांट सारे फ्रूटिंग पे हैं।
सारे फ्रूटिंग पे।
बहुत अच्छा अनुभव मिला आपसे। किसान साथियों, सबसे पहले अगर आप बागवानी करते हैं या कुछ खेती करते हैं, अगर आपको जैविक खेती करने में मेहनत कम चाहिए तो एक बार आपको पच्चीस तीस हजार रुपये खर्च करना है। एक सिस्टम लगा लीजिए, पूरा बायोडाइजेस्टर सिस्टम, बस आप उसको मेंटेन करते जाइए। आपके पास क्या चीज़ है उसमें डाल दीजिए, केवल पत्थर और मिट्टी को छोड़ के वो सारे के सारे वस्तुओं को लिक्विड फॉर्म में, सॉलिड फॉर्म में ले आएगा, जो आपके खेते को इंस्टेंट चाहिए, जिसको पाकर आपका पौधा तुरंत रंगत में आता है। इसका उपयोग आप पौधों में करते हैं दुर्गा राम जी, इसका आपको क्या तजुर्बा रहा है,
जी। इसका तजुर्बा तो जैसे मुँह में गुड़ डालते हैं वैसे मीठा होता है।
क्या बात करते हैं?
उसी तरह से पौधों के अंदर एक जान आ गई है जैसे ही हम इसको हम हमारे हिसाब से इसको ग्लूकोज बोलते हैं।
जी जी जी, ग्लूकोज ही हो गया एक तरह का।
हाँ तो इसको रोज़ाना के एक एकड़ के अंदर हम सौ लीटर दे देते हैं।
जी।
एक एकड़ में सौ लीटर ग्लूकोज देते रहते हैं। इधर से सौ लीटर डाला वेस्ट, इधर से सौ लीटर बाहर निकाला।
अच्छा। हाँ।
तो ये पौधे हैं जो आप देखिए ये चार साल के हैं। ये आपको लगते नहीं है चार साल के जो आप आप आपके है इधर आप आइए चार साल के पौधे हैं आप इधर से लेंगे।
नहीं लगते नहीं, वास्तव में नहीं लगते ये चार साल के पौधे
आप देखिए चार साल के पौधे हैं और ये पूरे नीचे से लेके ऊपर तक आना ये
सारे के सारे, एक भी इसकी शाखा ऐसी नहीं है, एक भी ब्रांच ऐसी नहीं है जिसके ऊपर फ्रूट नहीं लगा हुआ है।
फ्रूट नहीं है।
फ्रूट के कारण सारे के सारे नीचे झुके हुए हैं, देखिएगा आप।
ये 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 अब देखिए आप पूरे ये टूटे हुए भरे पड़े ये अब क्या करें ये बांधना पड़ता है। ये सब जड़े हैं।
हाँ देखिए, इसका रंग भी धीरे धीरे परिपक्व होने जा रहा है, मैच्योर होने जा रहे हैं।
जी जी, अब आएँगे अभी अभी 120 दिन हुए हैं, अभी डेढ़ महीना बाद में ये कलर आएगा। अभी तो सूरत स्टेज है। तो ये जो है इसका अनएरोबेटिक का जो आप हम बता रहे हैं, इसका उपयोग ज़्यादा से ज़्यादा किसान करेंगे तो मात्र बीस हज़ार रुपये का खर्चा आपके कम से कम दस साल ये कंपनी वाले कहते हैं कुछ होने वाला नहीं है। और इसको चूहे नहीं काटे, थोड़ी सी ऊपर आप व्यवस्था कर दीजिए और आपके खेत के अंदर तीन सौ पैंसठ दिन इसके अंदर ग्लूकोज दीजिए और आपके कोई भी बागवानी फ़सल के अलावा तिलहनी, दलहनी, गेहूँ, बाजरा, गवार कोई भी हो उसके अंदर आप दीजिए, इतना अच्छा है, सारे पौष्टिक तत्व तो इसके अंदर आ जाते हैं।
एक बात और, कई किसान भाई अपने साथ जुड़े हुए हैं जो आधी से ज़्यादा रासायनिक करते हैं और मन बनाते हैं जैविक के और आए आए, पर आने का माध्यम इससे पहले शायद वेस्ट डिकम्पोजर भी था, पर मेहनत की वजह से वो पीछे हट जाते हैं।
अच्छा
पर आज का इस वीडियो को बनाने का मकसद और आपसे मिलना हमारा जो सार्थक हुआ है, ये अगर किसान भाई टेक्निक अपनाए तो कितना खर्चा कम हो सकता है उसका, मेहनत कितनी कम हो सकती है?
जी। सब खर्चा चालीस से पचास परसेंट मेरे हिसाब से खर्चा कम हो जाता है।
आपका तो अनुभव है ही।
हमारा हंड्रेड परसेंट अनुभव है, अगर कोई किसान अगर एक गाय ले ले और गाय के आधारित ये पूरी खेती है और उसमें पचास परसेंट खर्चा कम हो जाएगा पहले साल, दूसरे साल साठ, तीसरे साल सत्तर और तीन साल के बाद में उसका नाम मात्र का कोई खर्चा होगा जो फंगिसाइड का हो सकता है। बाकी ज़मीन के लेवल का जितने भी है वो सारे खर्चे बंद हो जाएँगे, आप एनपीके डालना बंद कर दोगे अगर इसका नियमित उपयोग करते हैं तो।
जी, अगर आप किसान साथियों दुर्गाराम जी का स्वयं का अनुभव है और आप कहते हैं कि अगर आप रासायनिक खेती भी करते हैं तो उसके साथ साथ अगर आप इस बायोडाइजेस्टर सिस्टम के द्वारा बने उत्पादों का उपयोग करते हैं तो अपने आप ही रासायनिक चीज़ें जो आप इस्तेमाल करते हो अपने आप ही कम हो जाएगी, ऐसा इनका मानना है और हमारा भी मानना है, क्योंकि हम इनको डेली रूटीन में लाते हैं। बहुत शानदार फ्रूटिंग है,
वेस्ट डिकम्पोजर से आप अगर पौधों में स्प्रे कर लेते हैं तो किसी भी फंगस की बीमारी आती ही नहीं है।
ये भी आपका एक नया अनुभव है।
हमारा अनुभव है, उतने पत्तियाँ इतनी सॉफ्ट हो जाती है, कोमल हो जाती है और पोषक तत्व तो मिल जाते हैं। और ड्रिप में चलाएं तो और अच्छी बात है। और मेरे खेत के अंदर अरबों खरबों केंचुए हैं सब, अरबों खरबों केंचुए हैं। आप जहाँ हाथ डालोगे वहाँ केंचुए मिलेंगे। हर हर ड्रिप के पास में एक अंगुली के बाद में केंचुए केंचुए हैं सब, पूरे खेत में केंचुओं से भरा पड़ा है। इसीलिए ये जो है दीवार बनाई अभी हमने, इतने सारे वो सुअर आ गए थे केंचुए खाने के लिए, तो उस मजबूरी के अंदर हमारे को ये दीवार निकलवानी पड़ी पचास बीघों के अंदर बाउंड्री। इसलिए मैं
तो किसान साथियों, आज इस वीडियो में दुर्गा राम जी के फार्म पर आकर जो एक विशेष जैविक खेती की नई टेक्निक, क्योंकि समय के साथ किसानों को बदलना है, जमे समय के साथ किसानों को जैविक खेती के तरीकों को बदलना है, तो आपने आज इस वीडियो को पूरा देखा।
तो कड़ो में आप ही
हम आपके बहुत बहुत आभारी व धन्यवाद प्रकट करते हैं। आप भी इसी तरह का बायोडाइजेस्टर लगाएँ, खेती के खर्चे को कम करें, उत्पादन बढ़ाएँ।
बात करो।
धन्यवाद।
है?